Good morning everybody तो फिल से एक बार आप त्यार है आज एक सेट के लिए और आप पचीस कोस्टन को बनाएए पीडिया फाइल निकाल कर पहले खूद बना ले और तब आप देखें कि कैसे आपका व्याख्या हो रहा और दुबारा बनाओगे तो मैं उमीद करता हूँ कि आप से आपका सब चीज फिर से एक बार याद की तौर पर हो जाएगा चलिए सुरुआत करते हैं पहला कोस्टन है फिर्स कोस्टन है फिल इन दी ब्लैंग पहला कोस्टन है आपका फिल इन दी ब्लैंग दे लैंड लॉड मकान मालिक fault with all his tenant और वा सभी tenant tenant का मतलब किरायदार किरायदार में हर तरह के fault यानि कमी को खोशते रहता है इसका मतलब हुआ कि landlord अपने सफाई के लिए पूरी तरह से दिड़ संकल्प है वा जिद्धी है वा चाहता है कि सब लोग उसके जो घर है उसको सरसफाई करके रखे तो इसके लिए वा क्या है जिद्धी है क्या मैं वर्ड बोला जिद्धी है fastidious का मतलब जिद्धी होना fabulous मने सांदार pompous का मतलब दिखावा करना और ominous का मतलब होता है असुभ तो आपके बास वर्ड हो गया fastidious यानि लैंड लॉड मकान मालिक अपने सफाई से कभी हटता नहीं है और वा सभी किराएदारों को ऐसा करने के लिए कहता है और अगर उनके सफाई में कुछ भी कमी है उसी को भी ढूणते रहाता है कमी को ढूणते रहाता है तो पहला का उतर हो गया नमबर एक question नमबर दो आपके बास है synonym एक समान एक समान का मतलब है ignominus इसका मतलब घ्रिना घ्रिनित कोई भी घ्रिना का योग्य है इसका अगर disgraceful disgraceful का मतलब भी घ्रिना घ्रिना से संबन्धित wonderful मने सांदार innocuous बिना हानी का disgraceful घ्रिनेत और generous का मतलब होता है उदार यह हूँ आपका ignominus का वर्ड होगा disgraceful याने घ्रिनित question number तीन question number तीन है आपके बास देखेंगे grammar का error खोशता है अब error खोशता है तो हमें जरा देखना है ध्यान से पहले question पढ़े climate change are a greatest threat are a greatest threat facing our planet which needs our immediate attention आप देखें ध्यान से दो दो गलतिया है सबसे पहले तो climate change singular है यह climate change यह आपके पास singular है जब यह singular है तो आर के बदले ease होगा फिर देखे our best लगा greatest लगा हुआ है greatest क्या मतला होता है super relative degree तो super relative degree के पहले कभी एक अपरयोग नहीं होता है बलकि दख अपरयोग होता है इसका मतलब climate change is the greatest threat climate change is यहाँ change के बदले ease आ गया और एक के बदले the ध्यान देना है दो दो गलतिया है इसका उत्तर होगा number 1 R और A गलत हो गया और इस दोनों के बदले होगा ease और the ठीक है ना grammar का कोई भी पार्ट हो से अपना बना लो जैसे डॉक्टर हर का अपना अपना एक master ही होता है कोई ना का डॉक्टर है कान का डॉक्टर है बाल का डॉक्टर है स्कीन का डॉक्टर है उसी तरह आप अपने आपको sit करो common year के साथ जीच जाओगे आगे बढ़ते है next question की हो फिल से आपके पास है error जब हम error काते हैं तो पहले पढ़े great many students who are good at other subjects perform poorly in English कभी भी great many का प्रयोग नहीं होता है जब होता है तो great many के बदले होता a great many plus plural now तो यहाँ पर a great many यानि उत्तर अमर होगा 4 a great का प्रयोग होगा चीख है न कभी भी आपके बास याद रखना cable great many का प्रयोग नहीं होता है a great many आगे बढ़ते है next की ओर discover syronym है discover का मतलव खोजना तो इसका find होगा word खोजने का word होगा find find का मतलव खोजना ignore का मतलव नकारना hide का मतलव खुपना खुपाना और neglect का मतलव भी नकारना आप इग्नोर को अंदेखी भी का सकते हो अंदेखी कर दे न ठीक है न उत्तर नमबर होगा पांच का चार कोश्चा नमबर छे छे कोश्चा नमबर में आपके पास क्या है यह भी एक grammar का कोश्चान है जिसको करते हैं sentence improvement sentence improvement this was and only the mistake यह इस तरह से and only the यह कभी only के पहले the का प्रयोग नहीं कर सकते हैं यानि हमारे पास and का प्रयोग हटा और यह only किस पर जोड़ कर रहा है mistake पर यह एक मात्र गलती है उत्तर अमबर होगा this was this was the only mistake this was the only mistake यानि उत्तर अमबर यह mistake के पहले only आ जाएगा इसलिए उत्तर अमबर तीन ठीक है आगे बरते है next की ओर चलते है group of words को हमें ढूंड़ना है one word substitution जहां one who eats too much जो बहुत जादा बहुत जादा खाता है gluten बहुत जादा खाने वाला gluten बहुत जादा खाने वाला gluten ओभर वेट जादा वजन वाला जादा वजन obese का मतला होता है मोटा और corpulent का मतला चर्वी वाला यानि मोटा चलिए भाई आगले question क्यों चलते है जहां एक close test दिया है और इस close test पर आधारित आपको नीचे इसका option दिया उससे उसको fill करना है पहले पढ़ लेते हैं each child deserve love and care प्रतिक बच्चा को उसकी सुरक्षा उसका देखभाल और उसे प्यार चाहिए the child who is dash for what he is even if he is slow अगर कोई लड़का slow है धीरे काम करता है और dash है will grow with confidence in himself अगर किसी बच्चे को आप अच्छे से उससे बात करते हैं तो यहां तक कि वह slow है clumsy है फिर भी वह अपने अंदर confidence को प्राप्त करेगा he will dash the ability to make the best use वह अपनी छमता का पूरा का पूरा मनें बिचार करेगा और और कहीं न कहीं बेस्ट करके उसे of the dash जो भी उसे अफसर मिलेगा उसके रास्ते में जो अफसर मिलेगा उस पर बेस्ट काम करके वह उस पर जीत हासिल करेगा and make light of any dash that may pose difficulties in his path और किसी भी तरह का जो भी उसके पास समस्या आएगा उस समस्या से वह कहीं न कहीं अपने आपको खतम कर पाएगा समस्या जो भी आए उस समस्या से अपने आपको वह दूर करेगा अब देखें question तो each child deserve love and care the child who is the child who is dash for what he is even करता है appreciated होगा अगर बच्चे को आप उसका appreciate करते हो प्रसंसा करते हैं if he is slow अगर वह धिमाठ है कम काम करता है and clumsy भद्दा है क्या होगा slow और clumsy will grow with confidence वह confidence के साथ आगे बढ़ेगा in himself अपने आप में he will he will develop the ability to make the best develop बढ़ाएगा अपनी ability को he will develop the ability to make the best use of the use of the opportunities which come his way जो भी उसके रास्ते में अवसर आएंगे opportunity का मतला अवसर उस पर वह जीत हासिल करेगा which come his way and make light of any any handicaps that may pose difficulties in his path और जो भी उसके handicaps उसके रास्ते में आएंगे यहां handicap का मतलब ऐसे handicap मतलब विकलांग लेकिन यहां पर handicap का मतलब कठिनाई जो भी कठिनाई आएगा उस कठिनाई आएगा उस यह को लव और केर की जवरत है तो हमें भी उन्हें हर कदम पर उन्हें अप्रेशियेट करना चाहिए चाहे वह भद्दा हो सिलो हो क्योंकि अगर हम अप्रेशियेट करते हैं तो कहीं न कहीं वह अपने अंदर confidence को डेवलप करेगा जो जो भी अबसर उसे आता है उस अबसर को भुनाने का प्रयास करेगा चाहे जितनी भी तकलीफ हैं उसके इवन में आये उस उस अपने difficulty को वह दूर करेगा तो यह आपके बास हुआ अठारा का आठ का तीन नौ का दो दस का आपका तीन एक ग्यारा का दो बारा का चाहर रिब्यूक का मत्तव डाटना जियर का मत्तव मजाख उडाना कार्टियस का मत्तव साहिर दे कैपेबल मने योगे कंसीडर बिचार बाकी सब आप लोग कंसील मने छुपाना इंट्रूजन का मत्तव होता है गुस पैट बाकी सब आप लोग को आता होगा चले आगे नेक्स्ट योड चलते है नेक्स्ट है वान बार सब्टिचूशन आपके पास है पिपुल हूँ इंज्वाइ सोशल कंपनी समाजिक समाजिकता में विस्वास करना लोगों के साथ रहने में विस्वास करना गिरिगेरियस समाज में राना हाँ समाज में राना हर्वी भोरस घास पाथ ठाने वाला गोर्जियस भरकीला चमकीला यूनैनिमस एक मत तो जो समाज में राना पसंद करता है आप इसको ऐसे भी का सकते हैं समाज में राना पसंद करने वाला ठीक है ना तो इसको करते हैं गिरिग गैरियस समाजिक नेक्स्ट है आगे बरते हैं डारेक्ट से इंडारेक्ट नेरेसन बनाना है तो अब ही सेड है सेड का टोल्ड होता है तो सबसे पहले तो टोल्ड वाले में हम लोग देख लें टोल्ड टोल्ड तीन में एक में नहीं है यह खतम हो गया यह नहीं हो सकता अब देखें आई है first person subject के अनुसार C यहाँ C होना चाहिए और यह have का head तो C head कहा है आप देखें यहाँ C head है यहाँ C head है दो में है और यहाँ पर question में now का मतलब then हो जाएगा तो now का मतलब then हो जाएगा यहाँ नमबर चाहर क्या होगा C told you that I बदला C may had a thousand rupees in her purse now का हुआ उत्तर नमबर हो गया चाहर पंदरा नमबर question नमबर पंदरा काता है please lock the door passive form है जैसे ही please से start होगा please से start होने पर उसका passive you are requested लगा कर बनाते हैं तो आप देखें you are requested cable और cable एक option चौथा में है इसलिए please lock the door का बन गया you are requested to lock the door you are requested to lock the door ठीक है न यह आपके पास हुआ passive form आपके पास का रहा था you are passive बनाने एक समय यह ध्यान देना अगर कोई sentence please से शुरू हो तो उसे हमें बनाना है you are requested लगा कर चलिए उत्तर बनाते हैं अगला का अगला आपके पास है jumble sentence jumble में पांचों sentence को पहले पढ़ने का प्रयास करें till quite recently the trend was to go to west कता अभी का जो trend है जो प्रविर्ती है जो जुकाओ है trend का मतलब जुकाओ west पस्चमी देशों में जाने का that offered advanced medical facilities जो हमें देता है medical चिकित्सिय सुविधाएं अधिक से अधिक this is because it has an offer the highest level of services facilities and professional skills कता this is because या इसलिए कि या offer करता highest level of service सेवा का सबसे उचतम बिंदो और professional skills उनके पास छमता होती है आगे है but over the last decade पिछले दस पिछले दस सालों में the trend has reserved reverse कता है कि ये trend जो है ये बदल गया reverse का मतलब बदल जाना and इंडिया इस बिंग चूजन फर मेडिकल टोरिज्म और आज भारत को हमारे मेडिकल के छेतर के लिए लोग यहां पर आते हैं today it is not uncommon to travel to a foreign country for medical treatment आज uncommon नहीं है कि लोग foreign country में जाते हैं क्या भाई medical treatment के लिए इसका मतलब हुआ कि मेरे पास सबसे पहला D होगा D का मतलब हुआ कि आज uncommon नहीं है लोग जाते हैं क्या जुका हुथा west की ओर जाने का यानि D के बाद क्या होगा A over the last decade trend बदल गया है लोग जाते थे अब नहीं जाते हैं C क्योंकि अब हम अपने highest level of services और professional skills के दोरा medical के छेतर में बहुत आगे बढ़ गए हैं उत्तर अमर होगा B यानि एक नमबर B A C और B चलिए next question है correctly spelled word खोशता है तो correctly spelled word में इसमें से कौन सा correct है तो चार नमबर है genuine G E N U I N E genuine का मतलब हुआ वास्तविक हाँ सत्रा का हो गया चार नमबर question number 18 अब यहाँ पर है wrongly spelled word wrongly spelled word में वैकिल V E H I C L E वैकिल का मतलब सवारी तीन नमबर होगा V E H I C L E यहाँ बेगर बेगर मतलब क्या हुआ भिखारी एगर का मतलब उत्सुकता value का मतलब मुल उत्तर बन गया इसका नमबर तीन आगे बढ़ते हैं 19 नमबर अब आइन्टिफाइड द एरर संटेंस इंप्रूब्मेंट के एरर में एक गूड सिंगर हमें बदलना है आप द टू लगा यह गूड सिंगर आप द टू आप याद गोगा आपको मैं सात्मा आठमा जो हमारे पास कोस्टन आप बना रहे हैं सिट में आपने देखा होगा कि आप द टू या आप प्लस नाउन एंड नाउन आने पर द प्लस कॉम्परेटिब लगता है आपने इसका पहले भी ब्याख्या देखा है आप द टू आ गया तो जेंडल तोर पर हम किसी सीडी के पहले द नहीं लगाते हैं अगर मैं कहता हूँ अगर मैं कहता हूँ अगर मैं कहता हूँ तो यहाँ पर द का प्रयोग नहीं होगा किसी भी कॉम्परेटिब यह सीडी हुआ सीडी बोले तो कॉम्परेटिब डिगरी लेकिन अगर इसी कोस्चन को हम ऐसे कहा दें यहाँ पर इस बेटर के बदले द बेटर का प्रयोग होगा क्योंकि आपका यह आफ द टू आ गया जब आफ द टू आ जाएगा तो उसके पहले द प्लस सीडी का प्रयोग आवस्चक है यह द और प्लस सीडी तो सेम तरह से हम अपने अगर कॉस्चन में देखते हैं तो ध्यान से देखिए यहाँ आफ द टू लगा है यह आपका नाउन होगे ठीके तो आफ द टू आने पर या आफ नाउन एंड नाउन आने पर हमें द द प्लस कॉंपरेटिव का प्रयोग करना है चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन की और अब आपके बाद से इडियम एंड प्रेज मुहावरा एवं लोकोक्ती काता है मुहावरा एवं लोकोक्ती में रूल द रूस्ट सभी निरने को लेना तो सभी निरने को लेने का वर्ड होगा तो मेक अल द डिसीजन यानि उत्तर अमबर चार कोश्चा नमबर एक कैस है फिल इन दी ब्लैंग फिल इन दी ब्लैंग देख्या जाए वी मस्ट नाट लूज वी बस्ट नाट लूज हर्ट हमें अपने उमीद को नहीं खोना चाहिए इन दे टाइमस अफ एडवर्सिटी बिप्रीद परिस्थिती में बिप्रीद परिस्थिती में भी हमें अपने उमीद को नहीं खोना चाहिए एडवर्सिटी क्या है डीफॉर्मिटी बिक्रिती इन एक्टिविटी इसका मतलब निस्किरियता डाइवर्सिटी बिभिन्नता उत्तर बन गया आपका किसी भी हाल में हमें अपने बिप्रीद परिस्थिती में भी अपने हर्ट को लूज नहीं करना चाहिए उत्तर नमबर दो कुश्चन नमबर 22 22 में आपके पास फिर से एक बार जंबल है तो पहले तो जंबल ABCD को हम लोग पढ़ें एक बार बनिया से जंबल में जब हम पढ़ते हैं काता है This kindness converted his street into a neighborhood kindness का मतलब द्यालुता convert का मतलब बदलता है his street into a neighborhood neighborhood का मतलब पढ़ोसी इसका मतलब हुआ पढ़ोसी He and his wife were always ready to lend a helping hand Lend का मतलब देना Helping hand मदद करने के लिए तयार है वह और उसकी wife Mohan was an ideal neighbor in every way हर जगा पर Mohan नाम का आदमी Ideal Never मने पढ़ोसी है Ideal मने others सबसे पहले तो C से ही start होगा कोई सक नहीं सबसे पहले C से start होगा Whether it was Lending tools or watering fields चाहे वह किसी समान को देना हो Field को पानी पटाना हो The couple embodied Neverly kindness जुडे रहते हैं Embodied का मतलब आदा है जुडे रहते हैं तो पहले तो C हो गया C के बाद क्या हो गया Mohan एक ideal neighbor है सभी प्रकार में अब उसकी wife भी आ गई यानि C के बाद क्या होगा B तो C के बाद B कहा है चार नमबर C, B और D, A ये आपका हुआ इसका पुरा का पुरा जम्बल Mohan एक अच्छा neighbor है वो और उसकी पतनी सभी लोगों को मदद करते हैं चाहे वो टूल देना हो या पानी ही क्यों न पटाना हो खेतों में और इस kindness इस street में बदलता जाता जहां वो जाते हैं वहाँ उसको work करते रहते हैं इसलिए होगा C, B, D और A आए कोस्चान नमबर 23 अन्टोनिम है अन्टोनिम है लॉयलटी लॉयलटी का मतना होता है राजभक्ती विश्वास तो विश्वास का उल्टा खोजना है ट्रिजन, धोखा जिसको आप करते हैं विश्वास घात फेट का मतलब विश्वास फीडेलीटी मतलब राजभक्ती और ट्रस्ट का मतलब विश्वास यह उत्तर हो गया नमबर 2 आगे बढ़ते हैं 24 नमबर में 24 नमबर है आपके पास इडियम एंड फ्रेज इडियम एंड फ्रेज का मतलब है थुरू थिक एंड थिन किसी भी परिस्थिती में इसका अर्थ हुआ किसी भी परिस्थिती का सामना करने के लिए परिस्थिती का सामना करने के लिए तैयार रहना support under all circumstances परिस्थिती का मतलब हुआ सरकमेस्थांसे ये परिस्थिती किसी भी परिस्थिती में हर परिस्थिती में साथ देना ठुष्टीक एंड थिन last question है question number 25 antonym antonym है retaliation बदला लेना retaliation का मतला होता है बदला लेना अब बदला लेना का हमें word खोजना है एक नमबर होगा reconciliation यानि सांती किसी से बदला लिया उग्र हो गया, क्रोधी हो गया और हम सांती पुर्वकु से अपने जैसा बनाते हैं तो रिकरते हैं रिकंसिलियेशन रिग्रेशन का मतला वापसी यह भी आपका गुसा से सम्मंदित हुआ रेट्रेस्पेक्शन यानि किसी चीज़ को नजरों से देखना सिंगहाब लोकन और लास्ट है आपका रेट्रिब्यूशन इसका मतला होता बदला तो उत्तर होगा उत्तर रमबर एक तो आज आपने फिर से एक बार इडियम और फ्रेज से लेकर one word substitution इडियम और फ्रेज आपके पास सीनोनिम आपके पास पैसिव आपके पास क्लोस टेस्ट ग्रामर संटेंस इंप्रोफ्मेंट सभी प्रकार के कोश्चन को आपने फॉलो किया देखा उमीद करता हूँ कि मजा ले रहे होगे आनंद ले रहे होगे आप खूब मजा करो सेट बनाओ सेट जितना से अधिक से अधिक आप बनाएंगे आप अपने एक्जामनेशन में उतना ही अधिक उतना ही जल्दी अपने कोश्चन को बनाने के काविल बनोगे चलो बाई जय हिंद जय भारण थैंकि बेरी मुच